हलो दोस्तो वेलकम टू मैं चैनल आज मैं आप सभी के लिए लाया हूँ इंगलिस स्नैपशॉट चैप्टर दी एड्रेस रिटन बाइ मारगा मिन को दोस्तो ये वर्ल्ड वॉल्ड टू की कहानी है जब वर्ल्ड वॉल्ड टू हॉलेंड में हुआ था तो मारगा मिन को की मध मधर को अपनी प्लेस छोड़कर जाना पड़ा मीनस अपना घर छोड़कर जाना पड़ा तो उन्होंने अपने सारे बिलॉंगिंग्स अपनी परिचित महिला मिसिस डॉलिंग के पास रखवा दिये और तब मारगा मिन को एक छोटी बच्ची थी तो बच्पन में उनकी मध उनको एक यह अडरन ने अनहीं उनको एक एड्रेस बताया था और उन्हों 46 तो वे स्ट्रीट पर जाती है और उनको मिसेज डॉलिंग का घर मिलता है और वे दर्वाजा खटाती है तो पहले तो एक बार दर्वाजा नहीं कोलती है दूसरी बार कट कट आने पर मिसेस डॉलिंग दर्वाजा खोल कर कहती है have you come back अब दोस्तों मिसेस डॉलिंग ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि उनको क्या लग रहा था कि वर्ड वर्ड टू के कारण ये फैमली में फैमली बची ही नहीं है सब मेंबर्स की मौत हो चुकी है लेकिन मारगा मिन को तो अभी जीवित थी तो मारगा मिन को कहती है मुझे अपने मदर के सब बिलॉंगिंग देखने है क्या आप मुझे दिखाएंगी तो मिसेस डॉलिंग कहती है अभी मेरे पास टाइम नहीं है आप किसी ओल टाइम में आये तो मारगा मिन को कहती है नहीं मुझे वापिस जाना है आप प्लीज दिखा दीजिए क्योंकि अब मेरे पास दूसरी बार आने का टाइम नहीं है तो मिसेस डॉलिंग साफ मना कर देती है और वे वापिस चली जाती है और वे जब वे रेलवे स्टेशन जाती है तो उनको रियलाइज होता है नहीं मुझे एक बार और उस एड्रेस पे जाना चाहिए और अपने मधर के बिलॉंगिंग देखने चाहिए तो वे वापिस उस एड्रेस पे जाती है इस बार दर्वाजा मिसिस डॉलिंग नहीं खोलती उनकी यंग डॉटर खोलती है तो उनकी डॉटर ने दर्वाजा खोला मिसिस डॉलिंग ने उनको कहा और दोस्तो मारगाम इनको कुछ नहीं चाहिए था मतलब वो अब अपनी मदर के बिलॉंगिंग्स वापिस अपने साथ ले जाना भी नहीं चाती क्योंकि वे ये सोचती थी कि जिनके ये बिलॉंगिंग्स हैं अब वे इस दुनिया में नहीं है तो अब मैं इसको वापिस ले जाके क्या करूंगी तो ये बात उन्होंने अब मिसिस डॉलिंग की डॉटर को कहा तो मिस मारगामिन को ने कहा मुझे सेफ इसको फील करना है तच करना है मेरी मधर के बिलॉंगिंग्स तो डॉटर ने हा कर दी तो जब वे उसे देखने अंदर गई तो मारगामिन को तो बड़े-बड़े अलमीरा दिखे और एंटिक प्लेट्स दिखी कुछ एंटिक ज्वैल्रीज दिखी तो ये सब को फील करके टच करके वापिस चली गई मारगामिन को अब दोस्तों ये जो मारगामिन को है पहले जब वे बचपन में छोटी थी तो रॉयल फैमली में रहती थी लेकिन अब वो एक रेंटेड अपार्टमेंट में रहती है क्योंकि वर्ड वार के कारण उनकी मदर की मौत भी हो चुकी है इसलिए अब उनको एक रेंटेड अपार्टमेंट में रहना पड़ रहा है और वे एड्रेस को भूलना भी चाहती है क्योंकि उनका सोचना क्या था कि अब मैं अगर उस एड्रेस को बार बार याद करूंगी तो मुझे वापिस अपनी बदर की याद आईगी इसलिए वो इस एड्रेस को भूलना चाहती थी और ये जो चैप्टर है दी एड्रेस हमें ये मैसेज भी सेंड करता है कि जो वर्ल वार्ज होते हैं मतलब कितनी हाडशिप्स ले आते हैं लाइफ बिगर जाती है देश की एकोनॉमी भी खराब होती है तो ये थी दोस्तो फुल सम्री ओप दी चैप्टर दी एड्रेस अब हम इसके कॉश्यन आंसर देख लेते हैं Q1. Have you come back? said the woman. I thought that no one had come back. Does this statement give some clue about the story? If yes, what is it? अब have you come back? किस ने कहा था? Mrs. Darling. अब Mrs. Darling ने ऐसा क्यों कहा था? दोस्तो Mrs. Darling ने ऐसा इसलिए कहा था क्योंकि उन्हें ये लगता था कि वर्ल वर के कारण जो मारगा मिनको का परिवार है वो पूरा खतम हो गया है लेकिन ऐसा नहीं था मारगा मिनको अभी जीवित थी और वे अपनी मदर के बिलॉंगिंग्स देखने आई थी Next question. The story is divided into pre-war and post-war times. What hardships do you think the girl underwarn during this time? अब मैंने क्या बताया था कि मारगा मिनको इसमें पूछा है दोस्तों कि मारगा मिनको जो girl थी उसको क्या-क्या hardship जेलने पड़े थे मैंने बताया था कि मारगा मिनको को अब पहले बच्पन में बहुत rich family में रहती थी लेकिन अब वो एक rented apartment में रहती है और उनकी मदर की मौत हो चुकी है तो यह सब hardship उस girl को जेलने पड़े वर्लड वार के कारे next question why did the narrator of the story want to forget the address अब narrator मारगा मिनको यह address को क्यों भूलना चाहती थी वे यह इस address को इस लिए भूलना चाहती थी क्योंकि अगर वे बार-बार उस address को याद करेगी तो उनको बार-बार उनकी मधर की याद आई की इस लिए वह इस address को भूलना चाहती थी next question the address is a story of human predicament that follows war command अब इस question में आप लिख सकते हैं कि जो address है कितनी hardship ले आता है human life पे कि देश की economy खराब होती है न जाने कितने परिवार तबाह होते हैं तो यह सब आप इस question की answer में लिख सकते हैं तो यह थी दोस्तो full summary of the chapter the address with question answer thank you